russia के Prime Minister Mikhail Mishustin को मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस पूछने का बहुत शौक है। जब भी वो बच्चों से इंटरेक्ट करते हैं तो मैथ्स के पजल्स और क्वेश्चंस बच्चों से पूछ डालते हैं। ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हो, ये मिखेल भैया ने यूनिवर्सिटी के छात्रों से पूछा था। मजेदार सवाल है। वैसे तो उन्होंने बहुत सारे क्वेश्चंस बच्चों से पूछे हैं, पूछते रहते हैं, लेकिन मेरा इंटरेस्ट इस खास क्वेश्चन में इसलिए आ गया क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ये जेई सिलेबस का क्वेश्चन है। ये जो क्वेश्चन है इसके अंदर जो फंडे यूज हो रहे हैं वो थ्री और पी एंड सी के फंडामेंटल इस्तेमाल हो रहे हैं, ठीक है। और इस क्वेश्चन में मेरा इंटरेस्ट और ज्यादा गहरा गया क्योंकि मैं एक रेपुटेड इंस्टीट्यूट की टेस्ट सीरीज सोल्व कर रहा था, जेई के ऊपर बनी हुई टेस्ट सीरीज सोल्व कर रहा था। डिट्टो सेम सवाल, थोड़ा सा बस डेटा में इधर उधर कर रखा था। डिट्टो सेम सवाल मैंने एक जेई की टेस्ट सीरीज में जब देखा तो मेरा इंटरेस्ट इसमें और बढ़ गया। मुझे लगा कि मजेदार सवाल है, आप तक पहुंचाना चाहिए, इसलिए डिस्कस कर रहे हैं। जिसकी विजुअलाइजेशन अच्छी होती है, जो चीजों को कैलकुलेट करने में अपना दिमाग चला सके, चीजों को विजुअलाइज कर सके, थ्री और पी एंड सी उनका अच्छा होता है। और ये जो क्वेश्चन है ये थ्री और पी एंड सी को मिक्स करके थोड़ा बनाया हुआ है। क्वेश्चन रीड करेंगे, समझेंगे, कहना क्या चाहता है, पूछना क्या चाहता है, ये डायग्राम मैंने क्यों बनाया है बताऊंगा आपको, बने रहिएगा। वन बाय वन चीजों को समझने की कोशिश करते हैं, देखते हैं मिखेल भैया ने छात्रों से क्या पूछा था। मैं तो कहूंगा एक बार आप क्वेश्चन समझ लीजिए, उसके बाद एक ट्राई आप खुद कीजिएगा। यहाँ पे उन्होंने बताया कि मेरे पास फोर नॉन कोप्लेनर पॉइंट हैं, चार नॉन कोप्लेनर पॉइंट हैं। ये डायग्राम मैंने इसलिए बनाया है ताकि मैं आपको चार नॉन कोप्लेनर पॉइंट्स की फील दिला सकूं। तो यहाँ पे देखिए, अगर मैं चार पॉइंट्स कुछ ऐसे बना देता हूं, जैसे मान लो मैंने तीन यहां बना दिए और एक और कहीं बना लो, यहां बना देता हूं मैं, है ना। आपको बता दूं कि थ्री पॉइंट्स तो हमेशा ही कोप्लेनर होते हैं ना। देखो तीन पॉइंट तो हमेशा ही एक प्लेन पे लाई करते ही हैं, यही वाले तीन नहीं, कोई भी तीन पॉइंट ले लो, three points are always coplanar. नहीं पता तो पता कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे चार पॉइंट दे रखे हैं, नॉन कोप्लेनर हैं, तो एक यहाँ बना दिया, तीन यहाँ बना दिए, ठीक है। चीजों को सोचने में आसानी होगी। अब मिखेल भैया ने कहा कि there are four non coplanar points, okay जी। अब आगे क्या पूछा है, how many planes are there which are equidistant from these four points. मतलब गेम साफ है कि कितने ऐसे प्लेन्स होंगे जो इन चार पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे हों। सवाल यह है कि आपके पास चार नॉन कोप्लेनर पॉइंट्स दिए हुए हैं, आपको बताने हैं number of planes which are equidistant from these four non coplanar points. आपको एक क्वेश्चन पहले समझना है, फील लेनी है, कहना क्या चाहता है, विजुअलाइज करना है, अप्रोच कैसे करें। अगर आप इस क्वेश्चन को सोल्व करने की अप्रोच बना लेते हो तो ही इसको सोल्व कर पाओगे, ठीक है, नहीं तो आप अटक जाओगे, ठीक है।
तो एक बार इस क्वेश्चन को खुद सोल्व करने की कोशिश करें और फिर मेरे सोल्यूशन को देखिएगा, और मेरे सोल्यूशन को भी ध्यान से देखना होगा, सीखने की कोशिश करनी होगी, तभी आप समझ पाओगे जो मैं कहना चाहता हूं। हर स्टेटमेंट टेक्निकल स्टेटमेंट होने वाली है, mathematical स्टेटमेंट होने वाली है, बहुत ध्यान से सुनिएगा बातों को। देखिए मेरे पास चार पॉइंट्स हैं। सबसे पहले तो आपको बता दूं, ये चार, कोई भी प्लेन यहां नहीं मिलेगा मेरे को, यहां से बराबर डिस्टेंस पे नहीं मिलने वाला, इधर नहीं मिलने वाला, इधर नहीं मिलने वाला, इधर नहीं मिलने वाला, पीछे नहीं मिलने वाला। वो जो प्लेन्स होंगे ना, वो पता है कैसे होंगे? देखो, एक पॉइंट को अलग कर लो और तीन पॉइंट का गुच्छा बना लो, फिर मेरे को प्लेन मिलेंगे। सर क्या कह रहे हो? मैं कह रहा हूं एक पॉइंट को अलग कर लो, तीन पॉइंट का गुच्छा बना लो। कैसे? जैसे यहां पे देखो, मैंने तीन पॉइंट का गुच्छा बना लिया और ये एक पॉइंट अलग कर लिया, एक और तीन का ग्रुप बना लिए। अब प्लेन ढूंढो आप, मैं एक प्लेन दिखा रहा हूं आपको, देखो यहां पे ये जो प्लेन है ना, ये जो प्लेन है, इसको देखिए आप, ये वाले प्लेन को, इसका जो यहां से डिस्टेंस है और इनसे जो डिस्टेंस है ना, देखिए वो बराबर आ रहा है। जो बिल्कुल बीचों बीच जो प्लेन है ना, वो इन तीन से बराबर डिस्टेंस पे और इससे डिस्टेंस पे बराबर है। परपेंडिकुलर डिस्टेंस की बात कर रहे हैं, जब भी डिस्टेंस की बात करते हैं तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस की बात हो रही है, ठीक है ना। तो यहां से जो परपेंडिकुलर डाला, यहां से परपेंडिकुलर डाला, यहां से डाला, यहां से डाला, सबकी लेंथ बराबर है। तो तीन का गुच्छा एक, एक का गुच्छा एक, ये एक प्लेन मिल गया। मैं अगली स्टेटमेंट जो बोल रहा हूं ना, स्टेटमेंट ध्यान से सुनना। एक पॉइंट और तीन पॉइंट, एक तरीके का ये जो गुच्छा है इसके करस्पॉन्डिंग एक प्लेन मेरे को मिलेगा, ठीक है। अब परम्यूटेशन में याद करो कि जब मेरे पास चार चीजें हों और उनको ग्रुप करना हो वन और थ्री में, तो ग्रुप करने के जो तरीके हैं वो इतने तरीके होते हैं और हर तरीके के करस्पॉन्डिंग मेरे को एक प्लेन मिलेगा। तो इतने प्लेन मिल गए which are equidistant, है ना। चार प्लेन तो मेरे को ऐसे मिल गए, ठीक है। एक जैसे ये है ना, एक और दिखाता हूं आपको मैं, ध्यान से सुनना। अब देखो तीन का गुच्छा ये हो गया, एक ये हो गया, तो अब इधर प्लेन मिलेगा आपको, है ना। देखो इमेजिन कर पा रहे हो ना, फिर मेरे को यहाँ पे प्लेन मिलेगा। ये देखो ये वाला प्लेन, ये वाला प्लेन, देखो ये वाला प्लेन, ये ये वाला प्लेन, ये ये जो प्लेन है, ये जो ये जो प्लेन है। अब ये देखो इधर से डिस्टेंस और इधर से डिस्टेंस, तीन पॉइंट से देखो इसका ये जो डिस्टेंस है तीनों पॉइंट से और इस पॉइंट से डिस्टेंस है बराबर है, तो यहां से प्लेन मिलेगा, है ना। फिर फिर इन तीनों को गुच्छे में ले लो, इन तीनों को गुच्छे में ले लो, इसको अलग ले लो, फिर इनके बीच में मिलेगा। तो ऐसे मेरे को एक तीन का ये गुच्छा, फिर एक तीन का ये गुच्छा, फिर एक तीन का ये गुच्छा, फिर एक तीन का ये गुच्छा, है ना। तो एक तीन का ये जो एक तरीके का पार्टीशन हुआ ना, एक पार्टीशन के करस्पॉन्डिंग मेरे को एक प्लेन मिलेगा। टोटल इतने पार्टीशन होंगे तो चार प्लेन मेरे को यहां से मिलेंगे, ठीक है। एफर्ट करना पड़ेगा समझने में, जो बातें मैं बोल रहा हूं बार बार सुननी पड़ेंगी आपको, ठीक है।
एक और चीज बताता हूं, डायग्राम को एक बार क्लीन कर लेते हैं अपन, डायग्राम को क्लीन कर लेते हैं क्योंकि मेरी जो अगली बात है उसके लिए डायग्राम क्लीन होना चाहिए, नहीं तो समझ नहीं आएगा, ठीक है। मैंने पॉइंट कहाँ ले रखे थे, पॉइंट मैंने यहां पे ले रखे थे ना, ठीक है। अब दो दो पॉइंट का गुच्छा उठाओ आप, दो दो पॉइंट का गुच्छा कैसे, जैसे देखो ये दो पॉइंट हो गए है ना, इन दो पॉइंट का गुच्छा ये और इन दो पॉइंट का गुच्छा ये हो गया, ठीक है जी। अब इनके बीचों बीच से एक प्लेन पास करेगा जी, इनके यहां बीचों बीच से ऐसा करके कोई एक प्लेन जो है ना इनके बीचों बीच से पास करेगा, है ना, सच that यहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंस और यहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंस बराबर मिल जाए। मेरे को सोचना है चार पॉइंट को दो दो के साथ बंडलिंग कैसे करें, तो नंबर ऑफ वेज होते हैं इतने, ग्रुपिंग करने के तरीके पता होने चाहिए भाई, परम्यूटेशन पढ़ाना पड़ेगा नहीं पता तो। चार पॉइंट को दो दो में ग्रुप करोगे तो नंबर ऑफ वेज इतने हो गए, हर तरीके के करस्पॉन्डिंग एक मेरे को प्लेन मिलेगा, तो टोटल प्लेन कितने हो गए, तो ये हो गया 24 और ये हो गया 8, तो यहां पे 3 आ गया, ठीक है, है ना। इसके अलावा कोई और प्लेन, कोई और ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है ना। तो टोटल मेरे पास जो प्लेन्स हुए ना वो मेरे को मिल गए 4 प्लस 3 7 प्लेन्स होंगे जो मैंने ढूंढे हैं properly, which are equidistant from these 4 points. Effort करना पड़ेगा सवाल को सीखने में, लल्लू सवाल नहीं है, अच्छे कैटेगरी का सवाल है। निखिल भैया ने पूछा था, हमने कर दिया सॉल्व। jee advanced का बोल सकते हैं सवाल है, jee advanced में आने की ताकत रखता है ये क्वेश्चन। 7 प्लेन्स होंगे। Bye bye.